Hello students, this is Doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College Kaka. तो भाई जैसे हमने आपको बताया था लास्ट कल के वीडियो में कि आपका एक प्रोविजनल रिजल्ट Second Round का कल रात तक आ जाएगा और वो आ गया था आपको। आज फाइनल रिजल्ट भी आपका आ गया है। एनालिसिस की बात करें कट ऑफ की क्या रही और आगे क्या जा सकती है, जिसमें हमने एम्स टॉप टेन एम्स लिए और लास्ट के जो तीन चार एम्स हैं वो लिए हैं, जिससे आपको एनालाइज हो जाए कि कहाँ क्या चल रहा है और क्या उम्मीद है। और इसी तरह से फाइनल Government कॉलेजेस की क्या कट ऑफ है और आगे कैसे क्या रह सकता है, उन सब पे डिस्कशन इस वीडियो में लास्ट तक पूरा देखना है आपको। देखिए एम्स की जब हम बात करते हैं उससे पहले ये Government कॉलेजेस की बात कर लेते हैं एक बार। Government कॉलेजेस का क्या रहा है जी, तो देखिए Government कॉलेजेस के लिए फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ गई थी जनरल की nineteen thousand three hundred ninety six गई थी, जो कि अब बढ़कर twenty two thousand one hundred four ये आ गई है। स्कोर में अगर हम देखें तो कि मेनली रैंक इंपॉर्टेंट होता है वैसे, तो देख लीजिए ये आप आराम से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। राउंड वन है, राउंड टू है, सिक्स वन एट से सिक्स वन टू स्कोर पे चला गया है। रैंक मेनली इंपॉर्टेंट है, nineteen thousand three hundred ninety six से twenty two thousand one hundred four. बात करें नेक्स्ट अगर ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी में क्या था, nineteen thousand nine hundred seventy seven first round की कट ऑफ थी, छह सौ सत्रह नंबर की अगर हम बात करें स्कोर पे, जो कि twenty two thousand four hundred fifty six यानी लगभग छह सौ बारह नंबर पर आ गई। ये हुआ। अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस, जिसको बहुत बेनिफिट दिख रहा है यहाँ पे, जहां इक्कीस हजार पांच सौ इक्यानवे twenty one thousand five hundred ninety one rank पे फर्स्ट राउंड में Government कॉलेज लास्ट अलॉट हुआ था, वो आके twenty four thousand four hundred thirty हो चुका है। देखिए यहां से दो हज़ार रैंक ज्यादा जनरल का बच्चा और ई डब्ल्यू एस का बच्चा, इतना डिफरेंस आया है इस बार। छह सौ आठ वाले को भी ई डब्ल्यू एस में Second Round पे आपको कॉलेज मिल गया है। ठीक है, हमने जैसे प्रेडिक्ट किया था वही बाईस साढ़े बाईस हजार रैंक तक जो कि प्रेडिक्शन अपना था Second Round का जनरल ओबीसी का, वो हुआ है। हालांकि ट्वेंटी फोर थाउजेंड तक ट्वेंटी थ्री हमने लास्ट सोचा था, लेकिन ई डब्ल्यू एस को भी बहुत अच्छा फायदा मिला है। कैटेगरी एस सी की बात करें, five zero nine last score एक लाख तेरह रैंक पे फर्स्ट राउंड में मिला था, जो कि Second Round में फोर नाइंटी टू तक आ गया, एक लाख सोलह हजार आठ सौ सत्तासी यहां तक। एस टी की बात करें one lakh forty one thousand तक था, फोर सिक्सटी नाइन, क्योंकि फोर सिक्सटी फाइव तक आया है one lakh forty five thousand two hundred fifty four. आगे क्या रह सकता है राउंड थ्री में, तो भाई जनरल और ओबीसी इनकी जो कट ऑफ्स हैं मैक्स टू मैक्स ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ सकती है, नीचे ट्वेंटी फोर थाउजेंड मैक्स है। ओ बी सी के लिए twenty four thousand five hundred तक मैक्सिमम जा सकती है। ई डब्ल्यू एस जो इस बार बहुत अच्छा दिख रहा है, ये वन थाउजेंड और अप कर सकता है, twenty five thousand five hundred तक जा सकता है। कैटेगरी की बात करें, एस सी की एक लाख सोलह हजार है, एक बाईस तक पहुंचने की चांसेस हैं, एक पैंतालीस से एक उनपचास, एक पचास तक आ जाएगा एस टी कैटेगरी। ये फाइनल रहेगा। थर्ड राउंड में स्ट्रे में अगर सीट बचती है तो और नीचे आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा, ये ध्यान रखना है हमको। Second Round से जो बच्चे थर्ड राउंड में आए हैं, थर्ड राउंड में अगर उनको कोई भी कॉलेज अलॉट होता है उन्हें लेना पड़ेगा। लेना पड़ेगा का मतलब ये, अगर उन्होंने नहीं लिया स्ट्रे में तो नहीं जा सकते, फिर चाहे आप अपने स्टेट की थर्ड राउंड काउंसलिंग को जाकर के ऑप्ट करिए, वहां पर आप पार्टिसिपेट करिए। लेकिन थर्ड राउंड में अगर कोई कॉलेज मिलता है किसी बच्चे को, चाहे अपग्रेड होकर या पहली बार उसने वो कॉलेज नहीं लिया, ज्वाइन नहीं किया, वो स्टूडेंट स्ट्रे वैकेंसी में नहीं जा सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। जबकि स्टेट की थर्ड काउंसलिंग में आप जा सकते हैं थर्ड राउंड कॉलेज छोड़ करके भी, लेकिन थर्ड राउंड कॉलेज जिसने ज्वाइन कर लिया ऑल इंडिया से, चाहे अपग्रेड होकर के आया या नॉर्मल आया, उसने ज्वाइन कर लिया, उसके बाद वो स्टेट के थर्ड राउंड में नहीं जा पाएगा। रीजन है, ऑल इंडिया थर्ड राउंड के बाद जो डेटा है वो शेयर होगा एम सी सी और स्टेट का एमसीसी इंट्रा पोर्टल के ऊपर, जो कि ऑलरेडी आपके इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा हुआ है। ये एक इशू आएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एम्स की। तो देख लीजिए एम्स में कैसे क्या रहा, ये थोड़ा सा पॉइंट है। पहले टॉप एम्स की हम बात कर रहे हैं, पांचों कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं। फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड दोनों को हम चेक कर रहे हैं कितना क्या जा रहा है। तो भाई AIIMS New Delhi first round छप्पन रैंक पे क्लोज हो गया था। सेकंड राउंड में पहुंचा ही नहीं था, मतलब सीट ही नहीं आई थी, क्योंकि किसी भी बच्चे ने रिजाइन नहीं किया, किसी बच्चे ने उसे छोड़ा नहीं बिना ज्वाइन किए, सबने ज्वाइन कर लिया, सीट नहीं आई। ओ बी सी में दो सौ पचपन था, नेक्स्ट में सीट नहीं आई। ई डब्ल्यू एस दो सौ तेईस था, वापस दो सौ तेईस वाले को ही मिल गया। नौ सौ नवासी था, नहीं, और एक छह दो चार एन ए रहा, नहीं मिला। ये फर्स्ट राउंड में रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। दूसरा, अगर हम बात करें एम्स भुवनेश्वर की, तो एम्स भुवनेश्वर का क्या रहा है भाई? ऐसा दिखता है जैसे ये सिंगल डबल डिजिट क्या है, ये रैंक है, ऑल इंडिया रैंक, बहुत टॉप ऐसे बच्चे जिन्होंने बहुत मेहनत की है। चार सौ इक्यानवे जनरल का फर्स्ट राउंड का रैंक था, चार सौ छियानवे तक ही पहुंचा है केवल भुवनेश्वर। बात करें ओ बी सी की वन थाउजेंड सेवनटीन रैंक से वन ज़ीरो सिक्स फाइव तक आ पाया, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। E W S one six one seven से वन सेवन वन टू तक चला गया। एस सी कैटेगरी की बात करें सिक्स वन नाइन नाइन से सिक्स ज़ीरो सेवन फाइव और एस टी कैटेगरी की बात करें seventeen thousand six hundred fifty three से twenty thousand three hundred thirty three यहां तक आया Second Round में। देख रहे हैं आप कितना इंक्रीज हो रहा है। अब थर्ड एम्स की बात करें हम, एम्स जोधपुर की, तो जनरल के लिए फर्स्ट राउंड फोर नाइंटी सेवन से फोर सिक्सटी नाइन पे आया। O B C one zero five zero से वन ज़ीरो सेवन टू रैंक पे आ गया। E W S one zero eight two, लेकिन कोई कॉलेज में सीट नहीं बची थी, मतलब आई नहीं थी Second round. Six zero seven five से six two two five S C category, और एस टी में eleven thousand three hundred fifty को फर्स्ट राउंड में मिला था, सेकंड में पहुंची नहीं थी सीट। बात कर लेते हैं एम्स भोपाल की, five fifty eight rank first round में, फाइव सेवेंटी नाइन, बहुत कम मार्जिन आप देख पा रहे हैं। ओ बी सी ट्वेल्व सिक्सटी फाइव से थर्टीन ट्वेंटी थ्री तक पहुंचा। इस बार एम्स बहुत अच्छे जा रहे हैं और जैसे जैसे एम्स पुराने होते जाते हैं उनकी कट ऑफ डेफिनेटली हर साल इंक्रीज होगी, ये बात आप ध्यान रखें। ई डब्ल्यू एस में थर्टीन ट्वेंटी थ्री से ट्वेल्व जीरो नाइन, यहां पे आप देख रहे हैं कम कैसे हो गया। कम ऐसे हो जाता है कि जब भी हम देखते हैं कि कभी ऐसा पॉसिबल है, यहां पर ये ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी अलग अलग है, बट ऐसा पॉसिबल कई बार हो भी जाता है कि कम हो गई, किसी बच्चे ने अपग्रेड कर लिया, पहले उसको कॉलेज नहीं चाहिए था, अब चाहिए था। यहां पर क्या केस है, ट्वेल्व जीरो नाइन गई थी, आगे पहुंचा ही नहीं। फाइव जीरो एट सेवन था, आगे पहुंचा ही नहीं। ट्वेल्व एट सेवेंटी टू था, आगे पहुंचा ही नहीं। तो इतना टफ कंपटीशन, आगे जा ही नहीं ये सीट Second Round में ट्वेल्व थाउजेंड ये S T category. Next AIIMS की बात कर लेते हैं, AIIMS Rishikesh seven seventy three rank से सेवन सेवेंटी सिक्स रैंक पे आया, केवल तीन रैंक इंक्रीज हुआ है। सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन से सिक्सटीन थर्टी ओ बी सी में, ई डब्ल्यू एस सेवनटीन फोर्टी से आगे सीट ही नहीं थी। Next nine three one eight और seventeen thousand two hundred fifty nine से गिर गया, जो मैंने कहा सिक्सटीन थाउजेंड। कैसे? इस बच्चे ने पहले कुछ और लिया होगा, अब Second Round में उसे ये कॉलेज अच्छा लग रहा था ऋषिकेश, उसने ऊपर रख दिया, उसे मिल गया। तो ऐसा भी होता है। फिर बात करते हैं एम्स रायपुर की। नेक्स्ट एम्स जो हमारे पास है एम्स रायपुर। एम्स रायपुर में हमको क्या नजर आ रहा है भाई, जनरल इलेवन सेवेंटी नाइन गया था, ट्वेल्व सिक्सटी टू तक पहुंच गया। ओ बी सी नाइनटीन सिक्सटी वन से टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक आ गया।
टू थ्री एट सिक्स से टू सिक्स थ्री टू तक तीन सौ रैंक का इजाफा हुआ है। इलेवन फाइव जीरो थ्री जबकि कुछ भी नहीं मिला, पहुंचा ही नहीं, सीट ही नहीं खाली थी। एस टी छब्बीस हजार रैंक से सीट खाली नहीं थी। बात करते हैं एम्स नागपुर की, इलेवन एटी सेवन से twelve sixty four, two one four one से twelve two one seven zero O B C, two five nine three से two seven one six E W S, eleven nine one eight से गिर गया, ऐसी पॉसिबिलिटी बिल्कुल होती है अच्छे कॉलेज के लिए, और ट्वेंटी एट थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड पे आ गया, फिर से गिर गया एस टी कैटेगरी में। पहले बच्चे ने नहीं सोचा होगा, एम्स नहीं डाले होंगे और फिर उन्होंने बाद में डाले ऐसे एम्स तो उनको मिल गए। कुछ बच्चे स्टेट का भी इंतजार करते हैं, हमें स्टेट में फर्स्ट राउंड में कुछ अच्छा कॉलेज मिल जाए, जैसा चाहते हैं वैसा नहीं मिला, या उन्हें लगा कि नहीं इससे बेटर हमारे को एम्स मिल जाएगा, तो बाद में Second Round में आते हैं, ऐसा भी पॉसिबल होता है। नेक्स्ट बात करते हैं एम्स मंगलागिरी, उससे पहले पटना। पटना में फोर्टीन वन सेवन से sixteen twenty eight, two zero eight five से twenty two seven five, two two three nine से टू फाइव सिक्स थ्री, पंद्रह हजार से अठारह हजार और एस टी में उनचालीस हजार से गिर करके तैंतीस हजार आया। मंगलागिरी की बात करें तो भाई सेवनटीन ट्वेंटी फर्स्ट राउंड में जनरल का था, सेवनटीन ट्वेंटी नाइन तक आया है only. Three one five three O B C था, टू एट फाइव फोर गिर गया, E W S three zero three three था, सीट नहीं बची। Two one seven six two मतलब सेम भी आ जाता है तो भी एन ए लिख सकते हैं अपन कि उतना ही रहा, तो इक्कीस हजार से घट के तेरह हजार आठ सौ तिरानवे पे और बयालीस हजार से आगे कुछ भी अपडेट नहीं। ऐसे ही बात करते हैं एम्स <clears throat> Bathinda की, सेवनटीन सिक्सटी टू से नाइनटीन फोर्टी टू तक आया है जनरल में, टू एट एट सिक्स से थ्री थाउजेंड तक आया है O B C, thirty three hundred से थर्टी नाइन हंड्रेड तक गया है ई डब्ल्यू एस में, ट्वेंटी टू थाउजेंड से ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आया है, फिफ्टी थाउजेंड से फिफ्टी वन थाउजेंड तक पहुंच गया एस टी के अंदर। बात कर लेते हैं कुछ बचे हुए लास्ट के एम्स को हम दिखा रहे हैं, पहले हमने टॉप टेन एम्स दिखाए और हम लास्ट के दो तीन एम्स जिससे बच्चों को ध्यान रहे कि नेक्स्ट राउंड में कहां तक अपन सोच सकते हैं। तो AIIMS Guwahati three eight three nine, बहुत टफ कंपटीशन चल रहे हैं, फोर फोर वन सेवन, पांच हजार के अंदर ही खत्म हो रहे हैं अच्छे अच्छे सारे, इवन सारे ही जो एम्स हैं। ओ बी सी में बात करें four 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 seven five three से फोर नाइन जीरो नाइन तक आया, फाइव फाइव टू टू से five seven zero one E W S, thirty seven thousand nine eighty nine से thirty nine thousand nine forty one S C, fifty three thousand से fifty four thousand nine forty one S T category. इसी तरह से बात कर लेते हैं, ये था हमारे पास में एम्स गुवाहाटी। जम्मू एम्स की बात कर लेते हैं। एम्स जम्मू में three eight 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 first round में ऑल इंडिया रैंक गया था, फोर वन सेवन सिक्स आ गया है। Four eight one two O B C का था, फाइव टू फोर नाइन तक आया है। E W S five two five nine था, फाइव जीरो सिक्स एट, कुछ बार ऐसा भी हो जाता है। S C thirty seven thousand से फोर्टी थाउजेंड तक पहुंचा और एस टी में सिक्सटी फोर थाउजेंड से sixty four thousand four eighty seven, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आया, ऐसा होता है। लास्ट हम देख रहे हैं मदुरई जो एम्स है, सब में कट ऑफ लास्ट ही गई है मदुरई की। तो एम्स की अगर हम देखते हैं यहां से हमको समझ में आ जाएगा। तो भाई जहां पर फर्स्ट राउंड में अगर देखा जाए जनरल में फोर थ्री सेवन सेवन से बढ़कर पांच हजार एक सौ तेरह, पांच हजार को जस्ट टच किया सेकेंड राउंड में लास्ट एम्स जनरल में, बढ़ करके हद से हद साढ़े पांच हजार या कुछ केस में अगर बच्चों ने छोड़ा पांच हजार सात सौ तक, ये फाइनली लास्ट तक आ सकता है। बात करते हैं O B C five two five four से सिक्स फाइव फाइव सिक्स तक आया, सात हजार तक आने की चांसेस तक मान सकते हैं लास्ट तक। सिक्स फाइव फोर नाइन से सेवन सेवन टू थ्री, आठ हजार तक ई डब्ल्यू एस इजीली दिख रहा है और थोड़ा सा उसके और ऊपर जाने की चांसेस। चालीस हजार से चौवालीस हजार नौ सौ उन्नीस एस सी में आया है, पचास हजार तक आने की चांसेस हैं। Sixty six thousand nine forty two से सेवेंटी टू थाउजेंड तक आया है, seventy five seventy six easily आ सकता है। ये नेक्स्ट थर्ड राउंड की बातें हैं। कई बार ये भी होता है कि सीट लास्ट में बच गई, बच्चे ने नहीं ली, तो कुछ और डाउन भी हो सकता है, ये भी चांसेस होती है। लेकिन क्योंकि इस बार अपग्रेडेशन राउंड टू का कॉलेज ज्वाइन करके बच्चा राउंड थ्री में अपग्रेड कर सकता है, इसलिए उतना ज्यादा कट ऑफ गिरेगा नहीं जितना गिरता, ये भी आपको ध्यान रखना है। सारे फैक्टर्स को पता होने चाहिए क्यों कब कट ऑफ नीचे जा रही है, ज्यादा जा रही है। जैसे कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि कर्नाटका में Private कॉलेज में इस बार कट ऑफ लास्ट ईयर से बहुत हाई गई है, उसका रीजन समझना होता है। लास्ट ईयर जब हम काउंसलिंग की बात करते हैं, काउंसलिंग दो हज़ार बाईस, तो काउंसलिंग दो हज़ार बाईस कर्नाटका का जब राउंड्स चल रहे थे, फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड, दिसंबर चल रहा था, जनवरी चल रहा था, यानी दो हज़ार तेईस आ चुका था। और जब अच्छे बच्चे जिनके नंबर साढ़े पांच सौ हैं, छह सौ हैं, पांच सौ हैं, जस्ट Government कॉलेज से रुके हैं, वो जब जनवरी आ जाता है तो सोचते हैं कि मई में तो फिर से नीट है, हम वापस नीट दे लेंगे, क्यों Private कॉलेज में जाना। इस वजह से कट ऑफ डाउन हो जाती है। लेकिन इस साल जब फिर से काउंसलिंग टाइम पे हो रही है, रिजल्ट टाइम पे आया है, तो डेफिनेटली कट ऑफ हाई जानी है। तो सारे फैक्टर्स आपको पता होने चाहिए, एक फैक्टर पे काम नहीं किया जाता है कि बस लास्ट ईयर ये था तो इस बार भी ये होगा, ऐसा कभी नहीं होता है। ट्रेंड्स होते हैं, चेंज होते रहते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो काम करते हैं, काउंसलिंग का पैटर्न होता है, जैसे थर्ड राउंड में इस बार अपग्रेडेशन का मौका दिया है, तो ये सब चीजें भी फैक्टर्स हैं जो कट ऑफ्स को ऊपर नीचे करती है। तो ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए। <clears throat> वो बच्चे जो नहीं सेलेक्ट हो पा रहे हैं। हमारे लास्ट के वीडियोस को देखिएगा, हमने वहां पे बताया है इस तरह के बैचेस जो बहुत कम फीस में NEETkakakaJEE provide कर रहा है। NEETkakakaJEE channel देखिए, उसको सब्सक्राइब करिए College Kaka के साथ साथ, उस पर आप जाकर के पा सकते हैं कुछ ऐसे अच्छे इंटरेस्टिंग टेस्ट सीरीज और बैचेस जिनकी प्राइस बहुत कम है, इंडिया में सबसे कम प्राइस पे है और बहुत अच्छे फीचर्स हैं आपके लिए जो कि आपको नेक्स्ट ईयर अच्छे एम्स में पहुंचा सकते हैं। इस बार अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हैं तो अच्छे से तैयारी करिए, अपने डिजायर्ड मेडिकल कॉलेज में पहुंच जाइए। All the best.